हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं सचिन आपके अपने यूट्यूब चैनल बीआरडी सर पे आप सभी का बहुत ही प्यारा प्यारा अभिनंदन, स्वागत एंड मोस्ट वेलकम है। आज ट्वेल्थ क्लास का हमारा पहला यूनिट और पहला यूनिट का पहला पार्ट क्या होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है, जिसका नाम है आवेश एवं वैद्युत क्षेत्र। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि आवेश क्या होता है, उसके बाद वैद्युत क्षेत्र क्या होता है। जब तक हम आवेश को नहीं समझ सकते, अगर आप आवेश को नहीं समझे, ठीक है, तब तक आप वैद्युत क्षेत्र को भी नहीं समझ सकते हैं। ठीक है, तो आइएगा इन्हीं शब्दों के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। ठीक है, देखिए बात करते हैं आवेश की, कि आवेश क्या होता है। ठीक है, तो देखिए जरा ध्यान से सभी लोग। ठीक है, मैं कहता हूं आवेश पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वह किसी अन्य वस्तु को या तो अपनी ओर क्या करता है, आकर्षित करता है, और या अपनी ओर क्या करता है, प्रतिकर्षित करता है। इसी को क्या कहते हैं, आवेश कहते हैं। और यह एक अदिश राशि है, यह भी ध्यान रखना है आपको। ठीक है, तो जरा ध्यान दीजिएगा अब इधर आप लोग। ठीक है, देखिए अब जरा, मैंने कहा आवेश ये क्या है, कोई वस्तु है, और ये कोई क्या है, दूसरी वस्तु है। अब ये वस्तु इस वस्तु को या तो अपनी ओर क्या करेगी, आकर्षित करेगी, और या तो ये वस्तु किसी भी वस्तु को क्या करेगी, प्रति-, प्रतिकर्षित करेगी। और इन दोनों के बीच में जो ये बल होगा वही क्या कहलाएगा, आवेश कहलाएगा। या ये जो गुण होगा वही क्या कहलाता है, आवेश कहलाता है। आवेश किसी भी वस्तु को या तो अपनी ओर क्या करता है, आकर्षित करता है, और या, या क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। ये चीज अगर किसी की किसी भी वस्तु के क्या है, अंदर पाई जाती है, तो सीधी सी बात है उसी को क्या कहते हैं, आवेश कहते हैं। अब जरा ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा ये क्या है, मार्कर है। ठीक है, ये मार्कर मुझे भी क्या कर रहा है, अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। आप कहोगे क्यों भैया, पहली वाली क्लास याद रखिएगा, ये सबसे पहले क्या है, वस्तु है, और वस्तु में दो चीजें पाई जाती हैं, पदार्थ में दो चीजें पाई जाती हैं कि द्रव्यमान प्लस आवेश। और आवेश का क्या गुण होता है, या तो वो किसी भी वस्तु को अपनी ओर क्या करेगा, आकर्षित करेगा, और या तो वह किसी भी वस्तु को क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। अब ये भी है तो ये भी या किसी भी वस्तु को अपनी ओर क्या करता है, आकर्षित करता है या प्रतिकर्षित करता है। अब याद रखिएगा कौन सी चीज आकर्षित करती है और कौन सी चीज प्रतिकर्षित करती है। तो मैंने कहा ये क्या है, कोई छोटी सी चीज है, कोई छोटा सा कण है, और एक कण क्या है, बहुत बड़ा है, ठीक है। तो मैंने कहा ये जो कण है जो बहुत बड़ा है आकार में, ये इस छोटे वाले कण को क्या करेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो यही क्या है, आवेश है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, अब बात करते हैं आवेशों की प्रकार की, कि आवेश होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं और कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं हम आवेश की, तो देखा जाए तो आवेश निम्नलिखित दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, ठीक है। एक होता है आपका धनायन या धनायन आवेश, और एक होता है ऋणावेश, ठीक है। आप कहोगे भैया ये धनावेश क्या होता है, ठीक है, और ऋणावेश क्या होता है। तो अगर देखा जाए यही आकर्षित और प्रतिकर्षित गुणों को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। याद रखिएगा अगर कोई भी पूछता है कि धनावेश क्या होता है, ठीक है, तो आप याद रखिएगा कि जिसमें इलेक्ट्रॉनों की क्या हो, कमी हो, जिस पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है, कमी होती है, उसी को क्या कहते हैं, धनावेश कहते हैं। और जिस, जिस पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की क्या हो, अधिकता हो, उसी को हम क्या कहते हैं, ऋणावेश कहते हैं। मैंने कहा ये आप हैं, आपके पास पैसे हैं, पचास रुपए हैं मान के चलिए। अब आपके पचास रुपए आप किसी को दे रहे हैं या आपसे कोई ले रहा है, तो जो आपके पास ये जो पचास रुपए हैं इनकी क्या हो रही है, कमी तो हो रही है। तो जब आप के पैसों की कमी हो रही है तो आपके और पैसों के बीच में जो आवेश काम करेगा उस आवेश को हम कहते हैं प्रतिकर्षित बल। कौन सा बल कहेंगे? प्रतिकर्षित बल। अब मान के चलिएगा कोई भी पैसा ये है, ये आपके पास आ रहा है, तो पैसे के बीच में और आपके बीच में जो बल काम करेगा उसे कहते हैं आकर्षित।
किसी भी चीज को अपनी ओर अट्रैक्ट करना ही क्या कहलाता है? आकर्षित कहलाता है। और कोई भी चीज जब आपसे क्या जाती है, दूर जाती है, तो वो जो बल लगता है बीच में वो कौन सा लगता है? प्रतिकर्षित का। इतना याद रखना है। अब बात करते हैं कि भैया जो धनावेश होता है उस पे कौन सा चार्ज होता है और जो ऋणावेश होता है उस पे कौन सा चार्ज होता है। तो धनावेश पे प्लस का चार्ज और ऋणावेश पे माइनस का चार्ज। बट इसमें कुछ उल्टा हो, होता है। धनावेश प्लस को समझ के ये मत समझिएगा कि यहां पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी, नहीं, यहां पर उल्टा होता है। मैथ की भाषा में कहें तो प्लस का मतलब होता है अधिक, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री में होता है धनायन का मतलब कम। तो जहां पर धनायन चार्ज होगा वहां इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, और जहां ऋणायन चार्ज होगा वहां इलेक्ट्रॉनों की क्या होगी, अधिकता होगी। ठीक है, अब बात करते हैं कि भैया प्रतिकर्षित बल कैसे बनता है। तो मैंने कहा दोनों ही धनायन धनायन चार्ज आपस में लिए और मिलाने की क्या की कोशिश की, तो इनके बीच में जो बल लगेगा, ठीक है, वह बल प्रतिकर्षित का होगा, दूर भागेंगे ये दोनों कण या पदार्थ। ठीक है, अब मैंने कहा अगर सेम फिर ले लिया जाए, ऋणावेश ऋणावेश ले लिया जाए, तब भी बिल्कुल सेम यही प्रोसेसिंग होगी, तब भी जो बल लगेगा वो कौन सा लगेगा, प्रतिकर्षित लगेगा, चीजें आपस में ज्वाइंट नहीं होंगी। अब बात करते हैं एक पॉजिटिव ले लिया और एक नेगेटिव ले लिया और चीजों को क्या किया, मिलाया, तो इनके बीच में जो बल काम करेगा उस बल को हम कहते हैं आकर्षण बल। ठीक है, तो इतनी तो बात हुई ये हमारी आवेश की, क्योंकि अगर आप आवेश को समझ गए कि आवेश क्या है, तो मैं कहता हूं वैद्युत क्षेत्र को भी समझ सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र क्या होता है। ठीक है, तो आइए आगे देखते हैं। अब देखिए, अब बात करते हैं हम आवेश उत्पत्ति के सिद्धांत की, कि आवेश है वो उत्पन्न कैसे होता है। मान के चलिएगा ये कोई पेन है, हमने अपने सर में ऐसे इसको घर्षण से रगड़ा, ठीक है, और रगड़ के हम पेज के पास ले गए, तो पेज क्या होता है, पेज मूवमेंट करता है और इसकी तरफ क्या होता है, आकर्षित होता है। क्यों होता है, कोई रीजन होगा ना, ठीक है। तो सीधी सी बात है, ये हम जानते हैं ये क्या पदार्थ है और इसमें आवेश है या कुछ इलेक्ट्रॉन है, वो आवेश क्या हो जाते हैं, सक्रिय हो जाते हैं, और जो हमारा पेज है या कागज है उसके जो आवेश होते हैं वो कैसे होते हैं, निष्क्रिय होते हैं।
या एक पे धनायन होता है और दूसरे पे ऋणायन होता है। और जब धनायन और ऋणायन चार्ज बन जाते हैं तो सीधी सी बात है उन दोनों के बीच में कौन सा बल लगता है? आकर्षण बल लगता है। ठीक है, अब देखिए आवेश उत्पत्ति का सिद्धांत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। यहां से तीन चीजें क्या होती हैं हमारी क्लियर होती हैं, जरा ध्यान ध्यान से देखिएगा। पहली जो चीज क्लियर होगी उसे हम कहते हैं वैद्युत क्षेत्र, कि वैद्युत क्षेत्र क्या होता है। दूसरी दूसरी जो चीज क्लियर होती है कि वैद्युत धारा क्या होता है। ठीक है, और यहीं से मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि चालक क्या होता है या कुचालक क्या होता है, इन चीजों के बारे में भी बता देंगे, और परावैद्युतांक क्या होता है, ये सभी चीजों के बारे में हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे यहीं पे। ठीक है, अब बात करेंगे आवेश उत्पत्ति का सिद्धांत। तो मैं कहता हूं कि कोई भी क्या है, पदार्थ है। क्या है? पदार्थ। ठीक है, पदार्थ है या कोई वस्तु है या परमाणु है, और उसके नाभिक में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन क्या है, सॉरी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन क्या है, स्थित है। ये देखिए, ये क्या है, न्यूक्लियस है या नाभिक है, और इसका जो नाभिक है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या है, उपस्थित हैं, और इसके चारों ओर क्या चक्कर लगा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन, इस प्रकार से। ध्यान से समझिए, यहीं से मैं वैद्युत क्षेत्र को समझा दूंगा, यहीं से आपको वैद्युत धारा को समझा दूंगा, और यहीं से मैं आपको आवेश को समझा दूंगा कि आवेश का निर्माण कैसे हुआ। ठीक है, अब देखिए ये इलेक्ट्रॉन है आपके, ध्यान दीजिए जरा। ठीक है, मैंने कहा कोई भी पदार्थ के नाभिक में, ये आपका क्या है, नाभिक में क्या-क्या उपस्थित हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित हैं, तथा उसके चारों ओर अनेकों कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन क्या लगा रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। अब जरा ध्यान दीजिएगा, प्रोटॉन पर कौन सा चार्ज है, प्लस का, और इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज है, माइनस का। तो इन दोनों के बीच में जो बल लगेगा वो कौन सा लगेगा, दूर हटने वाला या पास लाने वाला। तो आप कहेंगे कि भैया जो बल लगेगा वो आकर्षण लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि जो चिन्ह है वो कैसे हैं, विपरीत हैं, एक धनायन है तो दूसरा ऋणायन है। अब मैं कहता हूं एक और मैं कक्षा बनाता हूं जो बहुत क्या है, दूर है, इस प्रकार से।
ठीक है, और इसमें भी क्या स्थित है? इलेक्ट्रॉन स्थित है। तो मैं आपसे कहता हूं इस प्रोटॉन की जो क्षमता है वो यहीं तक तो हो सकती है इलेक्ट्रॉनों को आकर्षण करने की। और जो कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, पदार्थ या परमाणु के जो बाहर उपस्थित होते हैं, वो क्या इस प्रोटॉन और इस न्यूट्रॉन के क्षेत्र से क्या हो जाते हैं, बाहर हो जाते हैं। मैंने कहा जो इससे बद्ध हुए होते हैं या जो इससे बंधित होते हैं इलेक्ट्रॉन, इनको बद्ध इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बद्ध इलेक्ट्रॉन। तथा जो इस आकर्षण बल से मुक्त होते हैं उसको हम कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन। आप ध्यान दीजिएगा, जो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं इन्हीं के कारण से क्या जनरेट होता है? आवेश जनरेट होता है या आवेश उत्पन्न होता है। और इन्हीं के सहायता से आपको वैद्युत धारा भी क्या होती है, उत्पन्न होती है। अगर ये प्रक्रिया नहीं होती तो आप इलेक्ट्रिसिटी को भी नहीं पैदा कर पाते, आप वैद्युत क्षेत्र को भी नहीं जनरेट कर पाते। ठीक है, आप थोड़ा एक और मैं क्लियर कट बताता हूं आपको थोड़ा। ठीक है, मैं कहता हूं ये हमारा क्या है, सन है, मान के चलिए ये क्या है, सन है। ठीक है, और सन के चारों ओर अनेकों कक्षाओं में क्या लगा रहे हैं, ग्रह हैं, वो चक्कर लगा रहे हैं इस प्रकार से। ठीक है, तो मैं एक क्वेश्चन करता हूं, ये जो सन है वो भी तो किसी पदार्थ या तत्व का बना हुआ है, और जब किसी पदार्थ या तत्व का ये बना हुआ है तो सीधी सी बात है सूर्य का भी तो अपना क्या होता है, द्रव्यमान होता है। और मैं बता चुका हूं जिस चीज का अपना द्रव्यमान होता है उसके पास अपना क्या होता है, आवेश होता है। और आवेश के दो गुण होते हैं, या तो वो किसी भी चीज को क्या करेगा, आकर्षित करेगा, या वो किसी चीज को क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। तो मैं कहता हूं जब सन किसी भी ग्रह को क्या करता है, अपनी ओर आकर्षित करता है, तो ऐसा क्यों नहीं हो जाता है कि सन सभी, जो सन है वो सभी ग्रहों को अपनी ओर क्या कर ले, खींच ले और अपने में ही मिला ले। ऐसा क्यों नहीं होता है कि इनकी एक निश्चित कक्षा बन गई है? ठीक है, तो मैं आपसे कहता हूं कि जो सन है उसके पास भी अपना वेट है, और अगर पृथ्वी है, मान के चलिए ये पृथ्वी है, तो अब इसका भी अपना वेट है, तो ये पृथ्वी को आकर्षित करता है और पृथ्वी सन को आकर्षित करती है। तो जब दोनों ही बल आपस में टकराते हैं तो एक निश्चित क्या बन जाती है, कक्षा बन जाती है। और इस कक्षाओं में ही पृथ्वी तीन पैंसठ या तीन सौ छियासठ दिन में क्या लगाती है? चक्कर लगाती है। याद रखिएगा, अगर आवेश नहीं होता तो ये जो पृथ्वी की कक्षाएँ बनी हैं या सभी आठ ग्रहों की कक्षाएँ बनी हैं, ये बनना संभव नहीं हो पाता। ठीक है, और देखिए ये तो रहा हमारा किसका, आवेश उत्पत्ति का सिद्धांत। ठीक है, और ये देखिए जो ये संरचना बनी हुई है ये भी क्या है, ये देखिएगा ये जो है वो आपके क्या है, न्यूट्रॉन है जो उदासीन होते हैं, और जो ये हैं ये क्या है, प्रोटॉन है जो धनावेश होते हैं, और जो ये चक्कर लगा रहे हैं ये क्या है, इलेक्ट्रॉन है। और इन्हीं के आपस के मिलने से किसी भी परमाणु, किसी भी पदार्थ या किसी भी वस्तु का क्या होता है, निर्माण होता है। अगर ये प्रक्रिया किसी के अंदर नहीं होगी तो सीधी सी बात है वो इस अवस्था में क्रिएट ही नहीं हो पाएगा। ठीक है, और देखिए अब थोड़ा, अब बात कर लेते हैं, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया आवेश के दो प्रकार और होते हैं। मैं कहता हूँ हाँ होते हैं। एक होता है आपका स्थिर आवेश, कौन सा आवेश, स्थिर आवेश, और दूसरा होता है गतिशील आवेश। अब बच्चे कहते हैं कि भैया स्थिर आवेश और गतिशील आवेश में क्या अंतर है, तो मैं कहता हूँ जो योगा की अवस्था में बैठा हो मनुष्य वो स्थिर है, और जो क्या कर रहा हो, रनिंग कर रहा हो, वो गतिमान है। इतना तो सभी समझते हैं लॉजिक। ठीक है, तो मैंने कहा कोई भी चीज अगर क्या है, स्थिर है, मूवमेंट नहीं कर रही है, ठीक है, और बात हो रही है आवेश की, अगर आवेश क्या है, स्थिर है, तो वो अपने चारों ओर जो उसका क्षेत्र होगा उसके चारों ओर एक क्षेत्र बनेगा, उस क्षेत्र को ही हम पता क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। जो आवेश के चारों ओर जो क्रिएट होता है और स्थिर आवेश करता है, ये जो स्थिर होगा वही वैद्युत क्षेत्र का क्या करेगा, निर्माण करेगा। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ। मान के चलिएगा आपने मोटे-मोटे तार लगे हुए देखे होंगे इस प्रकार से, उसमें इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, प्रवाहित होती है, और उन लट्ठों के कुछ दूर ऊंचाई पर एक पोस्टर लगा होता है।
कि अगर आप इससे ऊपर चढ़ेंगे तो आपके लिए क्या है, खतरा है। क्यों खतरा है? क्योंकि जो इस ये वैद्युत धारा है या इलेक्ट्रिसिटी है, इसका एक अपना क्या होता है, क्षेत्र होता है। और उस क्षेत्र में अगर आप पहुँचते हैं तो ये वैद्युत धारा आपको क्या कर लेगी, अपनी ओर आकर्षित कर लेगी और आपको क्या लगेगा, करंट लगेगा। तो यही क्या होता है, वैद्युत क्षेत्र होता है। अब बात करते हैं कि गतिशील आवेश क्या होता है। तो जो आवेश गति करते हैं, जो आवेश क्या करते हैं, गति करते हैं, वो गतिशील आवेश होते हैं। और इनके कारण भी क्या होता है, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। दूसरा, वैद्युत धारा उत्पन्न होती है। तीसरा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। चौथा, विभव एवं धारिता उत्पन्न होता है। और अगर देखा जाए तो चार यूनिट्स मैंने आपको ऐसे ही बता दिए हैं। आधा सिलेबस तो सिर्फ और सिर्फ आपके आवेश पर ही स्थित है। उसके बाद तो दो तीन चीजें और आ जाती हैं, जैसे प्रकाश हो गया, नाभिकीय हो गया, परमाणु हो गया, ठीक है, और कुछ मॉडर्न फिजिक्स भी आती है, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो आवेश ही ट्वेल्थ की फिजिक्स के लिए क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं क्या करते हैं, समाप्त।